नीद कैसे आजाएगी students? नीद का मतलब समझते हैं आप responsibility less अगर आप हैं तो ही आपको नीद आएगी अगर तुमारे पास responsibility है, जिम्मेदारी है students तो तुमको नीद कैसे आ सकती है अगर आपको नीद आती है, तो आप careless है उस समय तुम अपने माबाप के सपनों को डुबा रहे हो माबाप के सपनों को सुला रहे हो माबाप के सपनों को अपने सपनों को तुम आद में जला रहे हो सोने का मतलब यह है सोना क्या होता है स्टुडेंट्स सोने की आदत लग गई सू कैसे सकते हो students तुमारे अंदर इतनी आ गए कि तुम पूरे सागर को सुखा सकते हो और तुम कहरो कि सोने की आदत लग गई है सोने की आदत उसी को लगती है जो अपने life में कुछ नहीं कर सकता है irresponsible है responsible man को सोना अच्छा नहीं लगेगा अगर आपको एक दिन सोना बनना है तो सबसे पहले सोने को थ्यागना पड़ेगा तभी तुम सोना बनकर आगे निकलोगे